हलो दोस्तों दोस्तों अगर आपकी कंपिटर की विंडोज की कुछ फाइल क्रप्ट हो गई हैं जैसे DLL फाइल और अगर आप उसे रिप्यार करना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप किये लास्ट तक देखते रहें वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप विंडोज की क्रप्ट फाइल को बिना डेटा गवाए कैसे फिक्स कर सकते हैं दोस्तों प्रोब्लम का स्लूशन करने से पहले हमें ये जालने ला जरूरी होता है कि ये प्रोब्लम आती क्यों है अगर आप सिस्टम पर काम करते करते अपनी कंप्टर को अचानक से बन कर देंगे या उस टाइम एलेक्रिसिटी कट हो जाएगी तो उस टाइम प्रोसेस हो रही विंडोज की फाइल अपनी प्रोसेसिंग कंप्रीट नहीं कर पाती जिसकी वज़ए से वो क्रप्ट हो सकती है जब आप सिस्टम को ओन करते ह तो on होते ही एक error flash होता है जिसे आप DLL file error बोलते हैं या और बहुत सारे error ऐसे होते हैं जो on करने के बाद ही आते हैं अब उनको कैसे fix किया जाता है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अब इनी file को repair करने के लिए पुछ आसान से step follow करने होते हैं जो हम इस वीडियो में आपको बताएंगे तो चलिए देखते हैं ये वीडियो पहले तो आपको drive में error है कि नहीं ये चेक करना है इसके लिए windows की drive पर right click करके उसकी properties में आ जाएं यहाँ पर option tool पर click करें फिर check पर click करें फिर scan drive पर click करें windows की drive को पूरा scan करके चेक करेगा कि error है क्या नहीं अगर कोई error नहीं आता है तो बहुत अच्छा अगर error आता है तो उसको fix करेंगे error को fix करने के लिए command prompt में जाकर उसको run as administrator करना है यहाँ पर type करना है sfc space forward slash scan now और press enter उसके बाद beginning system scan this process will take some time तो अगर किसी ने अपने system में SSD drive को install किया हुआ है तो वो थोड़ा सा कम time यहाँ पर ले सकती है और अगर किसी ने hhd को install किया हुआ है तो वो थोड़ा hard drive के according ज्यादा time ले सकता है अब मेरे case में मैंने SSD install की हुई है तो यह पूरा process 5-7 मिनिट में complete हो जाएगा तो यहाँ पर आप थोड़ा सा patience रखें और इसको पूरा complete होने दें वीडियो को ज्यादा लंबा ने करते हुए इस process को मैं fast forward कर देता हूँ ताकि वीडियो ज्यादा लंबा ने बने यह देखिए 97% हो चुका है 98 99 और 100% complete तो यह देखिए यहाँ पर आ गया है windows resource protection found craft file and successfully repaired them for online repair details are include in the cbs log file जिसकी location है यहाँ इस path पर जो located है यह देखिए win dir log cbs cbs.log इस file के अंदर वो वो लोग save किये गए हैं तो आप वहाँ पर जाकर यह log check कर सकते हैं thank you guys thank you so much 5